एक डिटेक्टिव को एक आदमी को चीट करते हुए पकड़ने का काम मिलता है ये काम वो जब करने के लिए गया तो उसे हायर करने वाली और जिसों से पकड़ना था इन सब की डेट बोड़िज उसे मिली अब इसके पीछे कौन था ये आज के हमारे मुवी दस सेंट में हम देखेंगे ये एक बहुत यह चीजी सस्पेंस और मिस्ट्री मुवी है विशान तक जरूर देखेगा इसके ट्विस्ट भी आपको बहुत पसन आएंगे अब आपको वीडियो अच रखता है तो प्लीज लाइक और कमेंट जरूर कर दीजेगा और बिना किसी तरीके एकस्पेंस स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और हमारा मेन गैरेक्टर कैंग हमसे इंट्रोडियूस होता है कैंग पहले एक डिटेक्टिव था पर उस पर इलजाम लगा कि अपनी सुपीरियर की वाइफ के साथ इंटिमेट हुआ है इस इंक्वारी की वज़े से उसे दो साल के लिए सस्पेंट कर दिया गया था इस टाइम में कैंग ने अपनी डिटेक्टिव एजनसी खोली है अगर किसी को लगता है कि उनका पार्टनर उन पर चीट कर रहा है और उन्हें पकड़ना है तो इस सब लोग कैंग के पास आते है कैंग का एक उसूल है कभी भी किसी पर भी चीट नहीं करना चाहिए जब उस पर इलजाम लगा तो उसने स्टिकली कहा था कि वेन ऐसा कुछ भी नहीं किया वो सिर्फ गलत कंडिशन में दिख गया था इस एलजाम की वज़े से उसकी वाइफ भी उसे छोड़ कर चली गई है इस सीन में कैंग के पास कुछ क्लाइंट्स आये थे तो उनक्यों हेल्प कर देता है कैंग को अपने काम में जी पॉंग हेल्प करता है जी पॉंग पहले एक्सकॉन हुआ करता था फिर कैंग नहीं उसे हायर कर लिया जीपॉंग दिखने में कि उसकी हरकते थोड़ी सी डम लग सकती है और बहुत ही जादा स्मार्ट होता है जितने भी केसे इन्होंने सॉल किये थे इसके सारी एविडन्स उन्होंने अपने ओफिस में रखे है जीपॉंग ने कैंग को याद दिलाया एक बहुत यी ब्यूटिफुल सी लड़की के साथ आपकी अपॉइंट्मेंट है इसके लिए कैंग भी एक्साइड़ था यह लड़की आई और उसका नाम था सुजीन सुजीन कहती है मेरा हस्बन मुझ पर जीट करा है उसे मुझे रंगे हाथ पकड़ना है यह सब उसे करना तो था पर जादा और शूर नहीं थी कैंग उसे कहता है क्या तुम्हें लगता है तुमने कुछ गलत किया वो कहती है कि मेरा हस्बन मुझ पर जीट करा है उसने सब कुछ गलत किया है कैंग कहता है तो फिर क्या बात है हम डारेकली जाएंगे और एविडेंस लेकर आएंगे कोरिया में कोई भी एडिल्टरी करता है तो उसे डारेकली जेल जाना पड़ता है यही सजा दिलाने के लिए सुजिन के हस्बंड की वो वीडियो टेप लेकर आएंगे जिसे सब कुछ प्रूव हो जाएगा इसके बाद नेकसिन में कैंग अपनी वाइफ यंग से मिला यंग उसे फिर से डिवास पेपर देती है वो बहुत दिनों से ट्राय कर रही है पर कैंग इन पेपरस पर साइन ही नहीं करता वो उसे फिर से कन्विन्स करने की कोशिश करता है कि मैंने तुम पर जीट नहीं किया पर यंग इस बात को नहीं मानती है इसके बाद रात में क्यांग सुज़िन की हस्बन को पकड़ने के लिए एक मौटल में पहुचा मौटल में उसे एक कपल नहीं देखा था उसने सुज़िन के हस्बन का डोर नौक किया और कहा कि मैं गलत रूमें पहुच चुका हूँ वो अपलोजाइस करकर वहाँ से चला जाता है वो सिर्फ कन्फरम कर रहा था कि सुजीन का हजबन किसी और लड़की के साथ है साइड के रूम में सुजीन थी तो उससे मिला सुजीन कन्फियूस हो गई थी और वो नहीं चाहती थी कि उसका हजबन कोई भी ट्रवल में आए वो रोने लगके कहती है मैं बहुत हर्ट हूँ वो ड्रिंक कर रही थी तो कैंग को भी ओफर करती है वो रो रही थी हर्ट थी इसलिए कैंग भी उसे साहरा देता है वो उससे किस कर ले थी इसके बाद रात में कैंग उठा और अपनी गलती उसने रियलाइस किये वो कभी भी ऐसी कोई भी चीज़ नहीं करता उसने लाइट आउन किये तो देखा कि सुजिन की डेथ हो चुकी है वो बहुत ही जादा डर गया इसके बाद वो सुजिन के हस्बन की रूम में गया वहाँ देखा तो वहाँ उसकी भी डेट बॉड़ी पड़ी हुई थी उसके पीछे से एक लड़की आई ये लड़की भी डेट बॉड़ी देखकर बहुत डर गई थी कैंग उसे पुछता है तुम कौन हो वो कहती कि मेरा नाम सुजिन है और है मेरा हस्बन कैंग ये सुनकर सप्राइस्ट हो गया उसने उसका आईडी चेक किया तो सब को सही था अब ये बहुत ज़ादा कनफ्यूज हो जाता है कुछ भे फिगर आउट नहीं कर पाता सुजिन कहती कि मैं शावर में थी यहाई तो डारेकली डेड़ बॉडी देखी कैंग कहता है कि अब हमें डरना नहीं है यहाँ पर हम दोनों अंजान से होटेल में है हमारे साथ दो डेड़ बॉडी है अगर किसी को इसके बारे में पता चला तो सब लोग हम पर इशक लेंगे कैंग जल्दी से गया और होटेल की रेकॉर्डिंग्स चेक की किलर ये रेकॉर्डिंग भी लेकर गया था अब कैंग डिसाइड करता है इस सब सिचुएशन को हैंडल कर लेगा उसने जीपों को कौल लगा यहाँ का पूरा क्राइमजीन उन्होंने साफ कर दिया एक रिमोट सी जगा पर जाकर ये बोडिगार्ड कराते है ये सब हो जाने के बाद कैंग को बहुत सारे सवाल थे उसके पास जो आई थी वो सुजिन कौन थी सुजिन का आईडियो उसके पास था जादा कन्फियूस्ट हो गया एक्चुल जो जिन्दा सुजिन है उसे कैंग कहता है सब कुछ नॉर्मल चलने तो एक वीक हो जाने के बाद अपने हस्बन को मिसिंग रिपोर्ट कर देना सुजिन बहुत ही डर गई थी उसे लगता है उसे सब कुछ पुलिस को बता देना है उसने विरोने कॉल कर दिया पुलिस आते हैं और सुजिन से क्वेशन बुच्चते हैं सुजिन कहती है कि वो बिजनेस टीप पर गया हुआ था पुलिस को लगा कि किसी और लड़गी के साथ गया होगा वो इस बात को सिरेसली ले नहीं रहे थे सुजिन उसे सब कुछ बताने वाली थी तब ही क्यांग बहाँ पहुँच गया क्यांग के दो साल कंप्लेट हो चुके है अब वो डूटी पर आ सकता है वो यही रिजन दुसरे पुलिस को भी देता है क्यांग ने सुजिन को कुछ भी बताने से रोक लिया क्यांग ने सुजिन के हस्बन की गाड़ी ठिकाने लगाने का काम यह जी पॉंग को दिया था जी पॉंग को यह गाड़ी अच्छी लगी थी तो सिर्फ उसने वो गाड़ी चुपा दी ये अब डारेक्ली पुलिस को मिल चुकी है सुजीन को जब ये पता चला तो सब कुछ सच-सच बदाने के लिए पुलिस टेशन आ गए वो कुछ बदा पाए इससे पहले कैंग ने उसे रोक लिया उसने का रियल किलर को में ढून लोंगा सिर्फ मुझे थोड़ा सा वक्त दो वो पुलिस टेशन में आही चुकी थी तो फिर से पुलिस उससे क्वेशन करते है इस बार हो गहती है इसायद मेरे हस्बन का किसी से चक्कर चल रहा था मैंने उसे फोन पर बात करते हुए देखा था कैंग की वाइव यंग ये भी एक पुलिस ओफिसर ही है उसने कैंग और सुजिन को एक साथ बात करते देखा उसे लगता है इनके बीच कुछ ना कुछ तो है सुजिन जब चली गे तो यंग कैंग से यहती है इसका सेंट बहुत ही सिर्ट्टिव है हजबन मिसिंग होने के बाद भी इसके पास परफ्यूम लगाने का टाइम है कुछ ना कुछ तो जरूर गड़वड है पुलिस ने सुजिन के हजबन के सब कॉल रिकॉस निकल वाए उन्हें पता चला कि उस सुजिन के अलावा इसे और लड़की से बात करता था उसका नाम भी सुजिन ही था इसकी इन्वेस्टिकेशन करने के लिए एक डिडेक्टियो इसका नाम हान एक एंग को लेकर डेड़ सुजिन के घर पर चला जाता है डेड़ सुजिन या अपने बॉइफरेंड के साथ रहा करती थी उन्हें उसके बारे में उसे पूछा बॉइफरेंड कहता है एक महना हो गया वो घर से चली जा चुकी है मैं उसका जीम ट्रेनर हुआ करता था हम रिलेशनशिप में आये पर वो सैडिसफाइड नहीं थे उसने फिर एक अमीर आदमी को पकड़ लिया उसका प्लान था कि उससे बहुत सारे पैसे लेगी और इस कंट्री से भाग जाएगी इसके बाद नेक सिन में हम देखते है कैंग रियल सुजिन के घर पर आया हुआ था वो घर पर नहीं थी तो उसकी मेड से वो बात करता है उसने उसे बहुत सारे पैसे ओफर किये तो गहती है सुजिन को उसका हस्बन बहुत मारा करता था को इस टाइम पहले उसने पुलिस को भी बुलवाय था अब कैंग को शक जाता है कि शायद सुजिन इस सब में involved है अब कैंग सुजिन से मिलने के लिए गया वो जिम में थी उसकी बॉड़ी पर उसने नोटिस किया कि बहुत सारे मार्क्स है क्याएं उससे कहता है तुम्हारा हस्बन तुम्हें मारा करता था उसके पास बहुत सारे पैसे थे इसी वज़े से शायद तुमने उससे शादी की थी अगर तुम उसे नहीं मार डालते तो एक दिन वो तुम्हें मार डालता ये मर्डर तुमने ही किया है सुजिन इस बात पर बहुत गुसा होगे कहती है कि यहाँ से चले जाओ और वापस फिर से कभी मता ना रात में कैंग सुजिन पर नज़र अग रहा था सुजिन उसके सामने नूड होकर बात लेने के लिए चली जाती है उसे कॉल करती है पुछती है क्या तुमें लोगों पर नज़र रखने में मज़ा आता है अंदर आ जाओ मुझे तुमसे कुछ बात करनी है सुजिन उससे कहती है मेरा फर्स्ट हजबन उससे बहुत प्यार करता था अगर मैं किसे से बात भी करो तो भी वो जेलर्स हो जाता था उसे मारने भी लग गया था इन सबसे वो तंग आगे उसे छोड़ दिया अमने एकस हजबन से जब उसने शादी की तो उसका बहुत खैल रखता था पर एक दिन सुजिन को पता चला कि उस पर चीट कर रहा है उसने उसे कंफरेंट किया तो इस बात से उसका हजबन बहुत ज़्यादा घुसा आओ गया इस हजबन ने भी उसे बहुत मारा था वो रोने लग जाती है कैंग से कहती है कि वो जैसा भी था वो उसे बहुत प्यार करती थी और उसके जाने के बाद उसे मिस्स करती हो मैं कभी भी उसे मार नहीं सकती है अगली दिन कैंग अपनी वाइफ के साथ था उसे फिर से मनाने की कोशिश करता है रेचानक से उसे सुजिन का कॉल आ गया वो कहती है मेरा आफटरनून से कोई पीछा कर रहा है वो जल्दी से उसके घर पर पहुच जाता है वो उसने देखा कोई सुजिन पर नज़ा रख रहा था कैंग उसके पीछे बागा उसे पकड़ लिया इन दोनों में फाइट होती है पर फिर भी वो आदमी यहां से भाग जाता है इस फाइट में कैंग भेहोश हो गया था तो सुजिन उसका ख्याल रख दिया उसे होश आया तो कहता है कि यह सब चीज़े बहुत ही स्टेंज है तुम्हारा जो सेंट है यही सेंट डेड सुजिन का भी था यह करीब आ गय थे सुजिन उसे किस करने वाली थी तब है उसे कॉल आ गया पुलिस को सुजिन का हस्बन और दूसरी सुजिन दोनों मिल चुके है पुलिस को इनकी डेड वाड़ी को लेकर एक अनानोमस टिप मिली थे कैंग और सुजिन चब एक साथ थे तो कहता है डेड़ बॉडिस के बारे में सिर्फ तीन लोग को पता था मुझे जी पॉंग और तुम्हे उसे लगता है कि सूजी ने ये सब किया है उसने बूचा कि अब दुम्हारा निक्स प्लान क्या है सूजी ने सुनकर गाड़ी से निकल गई कैंग उसके पीचे पीचे आया कहती है मैंने कुछ भी नहीं किया वो रोने लग गई थी यह दोनों करीब आ गए और किस कर लिया डेड़ सूजीन कैंग से मिलने उसके आफिस आई थी यहाँ के कॉल रेकॉर्ड से पुलिस को इस ओफिस के बारे में पता चल गया कैंग को भी पता चल जाता है सब लोग वहां रेट डालने के लिए जा रहे है उसने जल्दी से जीपॉंग को कॉल किया और कहा कि सब कुछ वहां का साफ कर दो इनके पास टाइम बहुत ही कम था पुलिस के साथ कैंग भी वहां पहुश गया वो डर रहा था इशायद पुलिस को सब कुछ मिल जाए पर जीपॉंग ने सब कुछ साफ कर दिया है इस ओफिस से पुलिस को पता चला इसमें जीपॉंग इन्वाल है सब लोग उसे ढोनने लग जाते है डिरेक्ट्टू हान को लगता है जीपॉंग अकेला ये सब चीज़े नहीं कर सकता इसमें और को इन्वाल्ड है इसके पास सुजिन के हजबन का फ्यूनरल था इस पर कैंग भी आया कैंग और सुजिन ये अकेले एक रूम में मिलते है यहाँ पर एक दूसरे को किस करने लग गए कैंग अपने आपको कंट्रोल नहीं कर बाया उस सुजिन के साथ इंटिमेट होने वाला था तब ही अपना रिफ्लेक्शन उसने एक मिरर में देखा उसने रियलाइज किया कि सब कुछ गलत है वो कभी भी अपनी वाइफ पर चीट नहीं कर सकता अगले दिन स्टेशन में कैंग की वाइफ ने उससे बुल वाया वो गहती है यह सुजिन के कॉल रेकॉर्स है जिस दिन उसका मर्डर हुआ उस दिन तुम से बात करना है बहुत ही स्टेंज है कैंग कहता है यह बात जरा बड़ी है इससे कुछ भी कंक्लूजन मत निकालो यहाँ पुलिस स्टेशन में हम देखते है एक कबल आया हुआ था वही कबल है जिन्होंने कैंग को मोटेल में देखा है कबल में इसे आदमें कैंग को पहचान लेता है वो कहता है कि मैंने तो इसे ही देखा था कैंग बहुत दर गया कैंग उसके पास जाकर उससे थंकाता है कहता है कि मैं एक पुलिस ओविसर हो तुम वहाँ मुझे कैसे देख सकते हो वो आदमी भी डर कर अपना स्टेटमेंट चेंज कर लेता है कैंग के फ्रेंड को पता चल गया कुछ ना कुछ तो कर बढ़ है फिर रात में उसे डीनर पर पुछता है तुम में और सुजिन में चल कह रहा है कैंग कुछ भी नहीं बोलता तो उसका फ्रेंड कहता है इससे तुम बहुत बड़े टरबल में आ सकते हो पुलीस टेशन में कैंग के खिलाफ सबूत देने के लिए एक डिलूरी मैन आया हुआ था कैंग उसे पहले ही पकड लेता है पूछता है तुम्हें किसने देने के लिए कहा उसने कहा एक बहुत ही आट्रेक्ट्यू लड़की थी उसका सेंट बहुत ही ब्यूटिफूल था कैंग अब 100% शूर था सुजिन उसे फसाना चाहती है उसके पास आया और कहा तुमने ही उसे मारा है सब कुछ मुझे सच-सच बताओ सुजिन ने कहा मेरा हस्बन बहुत ही आजीब था वो चाहता था कि जब वो किसी और के साथ इंटिमेट हो तो मैं उन दोनों को देखू मैंने इसा नहीं किया दिन उसने मुझे पान कर जबरदस्ति उसे देखने के लिए मजबूर किया था जिस रात उसकी डेथ हुई तो इस सब के लिए मैं मान गई थी एसलिए हम सब होटेल पर थे क्यांग कहता है कि अब सब कुछ खतम हो चुका है वो उसे कफ करता है पर सुजिन कहती है तुम भी वहा थे मैं पुलिस को बता दूँगी कि तुमने दूसरी सुजिन को और मेरे हस्बन को मार डाला तुम दूसरी सुजिन के साथ इंटिमेट हुए थे तो पुलिस की रिपोर्ट से ये भी साबित हो जाएगा सुजिन फिर से कहती है कि मैंने मेरे हजबन को नहीं मारा अब कैंग कोश कर भी नहीं सकता कैंग को राद में पुलिस टेशन से कॉल आया से पता चला सुजिन के बौडी पर जीम ट्रेनर जो पाउडर यूज़ करते है वो पाया गया है कैंग का शब डेड़ सुजिन के बॉइफरेंड पर जाता है कैंग ने फिर उसके सब कुछ कार रेकॉर्ड से करा निकलवाए उससे पता चला डेड़ सूजिन का बॉइफरेंड उस रात इसी एरिया में था यानि कि वही असली किलर है नेकसिन में बुली स्टेशन में था उसके फ्रेंड हान को पता जल गया था कि जीपॉंग और कैंग ये दोना एक साथ काम करते है वो से अरेस्ट करने की कोशिश करता है वहाँ से भाग जाता है कैंग को भागने में शिपॉंग ने हेल्प कि रात में कैंग डेड़ सूजिन के बॉइफरेंड को पकड़ने की लिए गया इसके पैरलल में हम देखते हैं कि रियल सूजिन पूली स्टेशन में आच चुकी है वोने बताती है कि डेड़ सूजिन मेरे हस्बन को ब्लैकमेल कर रही थी उसने कैंग को भी अपने प्लाइन में शामिल किया था डेड़ सूजिन का काम हो गया तो उसके बाद वो कैंग को भी blackmail करने लग गए इसके बाद कैंग ने उसे और मेरे हस्बन को दोनों को मार डाला मैं खुद इसकी witness हो मैंने कैंग को मेरे हस्बन को मारता हुआ देखा था मैंने पुलिस को कुछ भी नहीं कहा क्योंकि कैंग उसके बाद मुझे blackmail करने लग गया मेरे हस्बन की property में उसे 30% चाहिए थे अब सब पुलिस को लगता है कैंग 100% culprit है इसके parallel में कैंग ने dead Susan के boyfriend को पकड़ लिया है इन दोनों में fight होती है कैंग उसे बोचता है तुमने इस सब किया क्यो डेल सुजिन मेरे पास क्यों आई थे वो कहता है इन सब के पीछे actual सुजिन ही है उसे पदा चल गया था कि उसके husband का और मेरी girlfriend का affair चल रहा है वो फिर मेरे पास आए उसने कहा कि उसकी property के 30% मुझे दे देगी इसके बदले में मैंने उसके husband और मेरी girlfriend को मार डाला सुजिन नहीं मेरी girlfriend को तुमारे पास भीजा था कैंग सप्राइस था इस सुजिन उससे क्यों frame करना चाहती थी इसी confrontation में फिर से boyfriend कैंग को मारने लग जाता है वो उसे मार ही डालता पर तब यहाँ पर यंग पोज़ गई वो डेड़ सुजिन के boyfriend को मार डालती है कैंग और यंग यह पुलिस टेशन में आये सब को समझाने की कोशिश की पर कोई भी माना नहीं सुजिन कैंग के खिलाफ एक witness बन चुकी थी अब कैंग की help कोई भी नहीं कर सकता कैंग handcuffed था उसे मिलने के लिए यंग आई उसे कहता है मुझे सिर्फ थोड़ा सा टाइम दो मैं सब को सही कर दूँगा यंग को भी लगता है कि कैंग इनोसंट है वो उसके कबस खोल देती है कैंग अपने superior को gun लगा कर वहाँ से भाग जाता है वो directly सुजिन के पास आया इसी के parallel में सुजिन ने उस रात की hotel की recording यंग को भीज़ दी थी इसे प्रूव हो जाता है कि कैंग इनोसंट है इसमें साफ साफ दिख रहा था कि सुजिन के dead boyfriend ने ही सब को मारा है कैंग अब सुजिन से तो मिला पर उसने उसे जाने दिया थोड़ी दर में बुलिस भी वहाँ पोच गया अब कैंग पर कोई भी चार्ज नहीं लगेगा पर हान पूछता है तुमने सुजिन को जाने क्यों दिया कैंग ने गा कि वो already चली जा चुकी थी हान को मालूम था कि वो कुछ ना कुछ तो चिपा रहा है अब मैं कैंग जब सुजिन से मिला तो क्या हुआ था या पता चलेगा सुजिन उसे बता देती है ये रेकॉर्डिंग्स मैंने तुमारी वाइफ को भीज दी है अब तुम पर कोई भी शक नहीं करेगा कैंग ने उसे पूछा तुमने मुझे क्यों चूस किया वो कहती है already तुमें तुमारी वाइफ पर चीट करने के लिए सस्पेंट कर दिया गया था सब लोग तुम पर ही शक करते मेरे प्लान के लिए तुम बहुत ही इंपॉटन्ट है तुमने क्राइम सीन को सही से साफ कर दिया था जैसा हो जाती थी सब कुछ वैसा ही हुआ वो फाइनली कहती है मुझे अब यहाँ से जाने दो अगर मैं पकड़ी गई तुम भी ट्रबल में आ सकते हो इसके बाद कैंग ने उसे जाने दिया कैंग अंडर सस्पीशन ही था उस पर कोई भी चार्ज नहीं लगे पर फिर भी उसे जेल में थोड़ा सा जाना पड़ा था वो जब जेल से वापस आता है तो उसकी वाइफ उसका वेट कर रही थी सुजिन ने यूंग को बता दिया है कि वो कभे भी उसके साथ इंटिमेट नहीं हुई कैंग की वाइफ को जो भी लगा था इसलब उसकी मिस अंडरस्टेंडिंग थी उसे सब चीजों के लिए माफ कर देती है अब मुवी में थोड़ा सा टाइम गुजर चुका है कैंग का अब एक बहुत ही सक्सेस्फुल ओफेस है अब बहुत दिनों बाद उसके पास एक लाइन्ट आई कहती है मेरा नाम सुजिन है उसने उसे बॉक्स दिया इस बॉक्स में कैंग ने देखा तो एक दिकेट और एक फोन था उसे कॉल आया और इस सुजिन का था वो गहती है मैंने तुम्हारे साथ जो भी किया इस सब के लिए मैं सौरी हूँ कैंग उसे बुशता है तुम अगर चाहती तुम मुझे फ्रेम कर सकती थी तुमने मुझे जाने क्यों दिया वो कहती है जो भी आदमी मुझे लाइफ में मिले सब कुछ बहुत ही घटिया थे मेरा एक्च्वल में खयाल सिर्फ तुमने रखा था मुझे जब भी तुम्हारी जरुवत हो दी थी तुम आज आते थे अब सुजीन के पास बहुत सारे पैसे है तो कहती है कि अगर तुम चाहो तुम मेरे साथ आकर रह सकते हो उसे मिलने के लिए ही उसने फ्लाइट का तीकिट भीज़ दिया है क्यांग कहता है कि मेरी फैमिली है उसका रूल है कभी भी वो चीट नहीं करता वो अब अपनी लाइव से खुश था इसे मुमेंट पर ये मुवी एंड हो जाती है अगरे मिस्टिय आपको बसन आए तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा बहुत सारी मुवीज लेकर आत रहता हो तो प्लीज चानल को सब्सक्राइब कर दीजे बेल नोटिविशन आइकों दबने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक मुवी के साथ तब ते लिए थैंक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखिये